इन खूबसूरत बिल्लिंग्स को ऐसा लोग देने के लिए बड़ी मशक्कत करनी पड़ती है कई टेखनीक्स और प्रडक्स को मिलाने के बाद इसका एक पैनल फिक्स होता है इन एसीपी पैनल्स को लगाने के लिए लेबर अधिक लगता है और एडेसिव या सीलिंट के सूखने के लिए घंटों इंतजार करना पड़ता है कई जगे ड्रिलिंग करनी पड़ती है, स्क्रू लगाने पड़ते है जिससे इसकी खूबसूरती कम हो जाती है तो इन मुश्किलों से मुक्ती दिलाने के लिए पेश है फेविकॉल नेल फ्री, चाहे ACP को अल्यूमीनियम चैनल पे लगाना हो प्लाइवोड पे ACP चिपकाना या वुटन पैनल्स पर सेरमिक टाइल्स लगानी हो ऐसी हर ज़रूरत के लिए है लाजवाब फेविकॉल नेल फ्री ना कोई ड्रिलिंग और ना ही स्कुरू लगाने का कोई जंजट इसके इस्तेमाल से पहले दोनों सताओं को अच्छी तरह से साफ कर लीजिए ताकि इस पे धूल, मिट्टी या तेल कुछ भी ना रहे सबसे पहले फेविकॉल नेल फ्री को काटिए उसके बाद में ये नॉजल लगाकर उसको कन के अंदर लोड कर दीजे नेल फ्री को पूरे अलूमीनियम चैनल पर लगाईए एक किनारे से दूसरे किनारे तब फिर ACP पैनल को अलूमीनियम चैनल पर लगाकर जोड से दबाईए ताकि दोनों सताओं पर फेविकॉल नेल फ्री अच्छी तरह से लग जाए फिर दोनों सताओं को अलग कर लीजे और एक से दो मिनट का इंतजार कीजे ताकि इसका सॉल्वेंट उड़ जाए उसके बाद फिर से चिपका दीजे इस तरीके से पकड बड़ी मजबूत मिलती है और ACP पैनल Aluminium चैनल से फिसलता नहीं है Complete Bonding और Handling Strength के लिए इसे 12 घंटों तक छोड़ दीजे 12 घंटों के Bond Strength के बाद ना तो नमी इसका कुछ बिगाड़ पाएगी और ना ही गर्मी वेविकॉल नेल फ्री समय श्रम और पैसे की बचत पर हट जोड पे जोड